नमस्कार, जागरूक हिंदुस्तान न्यूज़ पोर्टल ने यह खबर लिखी है कि जनरल कैटेगरी के छात्रों की नहीं आएगी scholarship, बजट खत्म। विस्तार से हम आपको ये खबर पढ़ के सुना रहे हैं। यूपी में छात्रों की scholarship न आने की वजह से छात्र काफ़ी परेशान हैं। उनका परेशान होना भी वाजिब है, क्योंकि बहुत से ऐसे छात्र हैं जिनको scholarship से बहुत मदद मिलती है, वो अपनी पढ़ाई जारी रख पाते हैं। लेकिन जैसे कि खबरों की माने तो बजट खत्म हो जाने की वजह से तीन दशमलव एक नौ लाख सामान्य वर्ग के बच्चों की छात्रवृत्ति नहीं आएगी और न ही शुल्क भरपाई हो सकेगी। क्यों नहीं आएगी scholarship? खबरों की माने तो वित्त वर्ष के अंतिम दिन पुनर्विनियोग की अनुमति मिली, इसके कारण भुगतान प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी, जिसकी वजह से अब इन सबका खामियाजा छात्रों को भुगतना पड़ेगा। हर साल सरकार द्वारा दो लाख रुपए तक सालाना आय वाले सामान्य वर्ग के छात्रों को छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति योजना का लाभ देती है। किन छात्रों की आएगी scholarship? कुछ दिन पहले ही वित्त वर्ष में सामान्य वर्ग के कुल पाँच दशमलव छः चार लाख विद्यार्थियों को पाँच सौ सत्तर करोड़ रुपए का भुगतान किया गया था। बाकी बचे विद्यार्थियों को भुगतान के लिए शासन से एक सौ चौहत्तर करोड़ पुनः विनियोग की अनुमति मांगी गई। सूत्रों की मांगे तो 31 मार्च शाम से शासन से पुनर्विनियोग की अनुमति मिली। जिन छात्रों को 31 मार्च को भुगतान हो गया है उन्हीं को छात्रवृत्ति मिलेगी। इतने कम समय में पीएफएमएस सॉफ्टवेयर की भुगतान की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई। अगर अनुमति मिल गई तो एक दशमलव तीन छः लाख छात्रों को भुगतान हो सकता था। तो ये खबर जागरूक Hindustan dot com news portal पर लगी हुई है। एक बात मैं और स्पष्ट कर दूं कि बजट सिर्फ जनरल कैटेगरी का खत्म हुआ है, बाकी सबकी scholarship आनी है। आई नेक्स्ट लाइव ने न्यूज़ स्टोरी लिखी थी, उसमें साफ साफ उन्होंने प्रतिक्रिया ली थी डी डब्ल्यू ओ के ऑफिस से, तो उन्हें पता चला था कि दो सप्ताह के अंदर scholarship आएगी, लेकिन अब पता चला है कि जनरल का बजट खत्म है। UP Scholarship से जुड़ी सही सटीक जानकारी जो भी आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे। तब तक स्टे ट्यून रहिए the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।